तो इस question का सही answer है जूल First question का A answer सही है जूल Second question पुसकर जील कहा इस्तित हैं मतलब यह किस राज्य में हैं तो पुसकर जील यह राज़स्थान में हैं तो second question का D answer सही है राज़स्थान अब आज की जो करणिफर की class है इसे हम start करते हैं पहला question 17 November 2020 को लाला लात्पत राय की कौन सी भी पुन्ने तिती मनाई गई बताए फर्स्ट question का सही answer क्या है अभी recently 17 November 2020 को लाला लात्पत राय की 93 death anniversary यह मनाई गई यानि तराण में भी पुन्ने तिती मनाई गई तो इस question का सही answer है D D option इस question का सही answer है और देखो यह Indian nationalist लीडर भी थे और इनको पंजाब केसरी नाम से भी जाना जाता था यह point आप याद रखेगा कि इनको लाला लात्पत राय को पंजाब केसरी नाम से भी जाना जाता था तो फर्स्ट question का D आसर सही answer है 93 death anniversary 2020 में इनकी मनाई गई second question नवंबर 2021 में किस राज्य के मुख्यमंद्री ने दुआरे राशन यानि घर पर राशन योजना शुरू की है तो अभी हाली में नवंबर 2021 में पश्चिमंगाल की जो मुख्यमंद्री है ममतब एनर जी इन्होंने भी recently 16 नवंबर 2021 को दुआरे राशन यानि घर पर राशन योजना इसको श्टार्ट किया है तो इस question का सही answer है पश्चिमंगाल B option इस question का सही answer है देखो नाम से ही आप जान गए होंगे कि राशन at door stop यानि घर पर राशन पहुचाया जाएगा तो ये scheme अभी recently पश्चिमंगाल की सरकार ने launch की है और इससे राज्य के 10 करोड लोगों को फायदा भी होगा अब बात करतें दूसरा option की हिमाचल परदेश हिमाचल परदेश की सरकार ने परवाध धारा योजना इसको इस्टार्ट किया और हिमाचल परदेश के कुल्लू में पहली बार मौंक फूरूट की खेती इस्टार्ट की गई जिसके बीच चाइना से लाए गई थे बात करें तमिलाडू की तो भारत का पहला डुगोंग संरक्षन रिजर्व ये तमिलाडू में बनेगा मध्य परदेश की बात करें मध्य परदेश की सरकार ने अंकूर योजना इसको इस्टार्ट किया है ये रही पश्ची मंगाल की लोकेशन ये देखिया ये इसकी लोकेशन है आसपास के राज्जों की बात करें उडिसा, जारकंड, बिहार, सिक्किम और आसाम इन राज्जों के साथ इसकी बाउंडरी शेर होती है नैपाल, बुटान और बांगला देश तीन देशों के साथ इसकी इंट्रेंशल बाउंडरी बनती है ये बेसिक इनफोर्मेशन है कॉलकाता इसकी केपिटल है हुगली रीवर के किनारे है ये ये कोशें काफी बार इक्जर्म्ट पूछा जा चुका है कि कॉलकाता किस नदी के किनारे है तो हुगली रीवर के किनारे है ये 26 जनवरी 1950 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी ममता बैनर जी मुख्य मंतरी है जगदीप धंकड ये राज्यपाल है कॉलकाता में इसकी हाइकोट है जहांके मुख्य नयादी से प्रकास सिरिवास्तव पश्य मंगाल और अंडमान ए निकुबार आइलेंड की जो जुरिस्टिक्शन है ये कलकाता हाइकोट के अंतरकत आती है जहांके मुख्य नयादी से प्रकास सिरिवास्तव अब नैशनल पार्क की बात करते हैं सेकंड कोशन पहले ये मिटा देते हैं थर्ड कोशन हमारा कवर हो गया है किस राज्य के पोचम पल्ली गाओं को संयुक्त राष्ट्य विश्व परियटन संगठन UNWTO द्वारा सर्वसलिष्ट परियटन गाओं में से एक के रूपे चुना गया है देखो ये जो लोकेशन है ये इंपोटेंट है पोचम पल्ली गाओं ये कहां पर हैं तो ये है तेलंगाना में तो इस कोशन का ए आंसर सही है तेलंगाना ये आप याद रखेगा और देखो UNWTO की जो जनरल असेमली है यानि महासवा है ये 2 December 2021 को Spain की Capital Madrid में जब इसका 24th सेसन आयुजित होगा उस मौके पर ये अवोड दिया जाएगा तो ये आप याद रखेगा और ये जो पोचम पल्ली है इसको Silk City ओफ इंडिया भी कहा जाता है ये फैक्ट भी आप याद रखेगा पोचम पल्ली ये तेलंगाना का जो नल गॉंडड़ जिला है वहाँ पर रहिए और पोचम पल्ली इकत यहाँ पर लिख देता हूँ इसको स्टार्ट किया हरियाने की सरकार ने प्रान वायू देवता पैंसन योजना इसको स्टार्ट किया गोवा की सरकार ने पानी बचाओ योजना इसको स्टार्ट किया अब तेलंगाने की लोकेशन देखे आप ये है तेलंगाने की लोकेशन आसपास के राज्जों की बात करें आंदर परदेश, करनाटका, महाराष्ट्रा, छतिलकड इन राज्जों के साथ तेलंगाने की बाउंडरी शेर होती है ये बेसिक इंफर्मेशन है हैदरबाद इसकी कैपिटल है केच चंदरशेकर राओ मुख्यमंदरी है तमिली साइस सोंदराजन, ये राज्यपाल है, दो जून 2014 को ये इसकी फोर्मेशन हुई थी, ये आंदर परदे से अलग हुआ था 33 जिले हैं लोकसभा की 17 सीट, राज्यसभा की 7, विधान सभा की 119 सीटे हैं और विधान परिशद की 40 सीटे हैं, एहदराबाद में इसकी हाई कोट है, जहां के मुखे नयाजी से 37 चंदर शर्मा और बाउंडरी के अभिमने बाद करी, इन चार राज्यों के साथ इसकी बाउंडरी शेर होती है 9.20 में किसे आंतेराष्टे किर्किट परिशद यानि ICC किर्किट समीती के अधिक्स के रूपे निक्त किया गया है तो बदाईए इस कोश्चन का सही आंसर क्या है, इस कोश्चन का सही आंसर है, सौरभ गाउंगोली फॉर्थ कोश्चन का ए आंसर सही है, सौरभ गाउंगोली फिफ्ट कोश्चन, राश्टे खनीज, विकास निगम यानि NMDC जिसको इंग्लिश में बोलते है नेशनल मिनरल डेवलप्मेंट कॉर्परेशन ने नॉवमर 2021 में अपने प्रधान कारेले हैदरबाद में अपने इस्थापने दिवस की कौन सी वर्जगाट मनाई तो बताईए इस कोश्चन का सही आंसर क्या है इस कोश्चन का सही आंसर है B 64th अभी रिसेंटल फोर्मिशन डे बनाया गया इसका हैड़कोटर हैदरबाद में है और देखो इसकी जो फोर्मिशन हुई थी ये हुई थी 15 नॉवंबर 1958 में ये 1958 आप याद रखेगा ये Ministry of Steel इसके अंदर में ये बोड़ी काम करती है तो ये फेक्ट आप याद रखेगा 5th कोश्चन का B आंसर सही है नॉवंबर 2020 में किसने नई दिल्ली के दिल्ली हाट में ट्रीफेट आदी महुसफ का उधखाटं किया तो 6th कोश्चन का सही आंसर क्या है आप ये बताइए तो देखो यूनियन ट्राइबल आफेर्स मिनिस्टर जिनका नाम है अरजुन मुंदा इन्होंने 16 नॉवंबर 2020 क नई दिल्ली में जो दिल्ली हाट है यही पर ही ट्रीफेट का आदी महुसफ का उधखाटं किया है इसमें तक्रीबन 26 राज्यों से 1000 के करीब जो ट्राइबल आर्टिशन्स हैं वो इसमें पाटिस्पेट करेंगे और देखो MC मैरी कोम इनको ट्रीफेट आदी महुसफ का ब और पूछा जाए इसका फर्स्ट एडिशन कब आयजित हुआ था तो फर्स्ट एडिशन हुआ था इसका 2017 में तो सिफ्ट कोशन का सी आंसर सही है अर्जुन मुंडा राश्ट्य मेरी की दिवस कम मनाया जाता है यानि नेशनल एपलेसी डे यह कम मनाया जाता है तो यह बात करें दूसर ओप्षें की ग्यारा नॉवंबर को नेशनल एजुकेशन डे यह मनाया जाता है तो सेवन्त कोशन डी आंसर सही है 17 नॉवंबर विश्व समय पूरवत दिवस प्रतेक वर्स 17 नॉवंबर को मनाया जाता है यूरोपिय मूल संगठोन द्वारा किस वर्ष दिवस बनाय गया था पतला ये दिवस किस वर्ष मनाय गया था आंसर क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा 2008 8th question का B आंसर सही है 2008 9th question 9th question नवंबर 2021 में किसने Sao Paulo Grand Prix में जीत हासिल की है पतला 2021 में आंसर क्या हो जाएगा Lewis Hamilton 9th question का B आंसर सही है Lewis Hamilton ये कुछ important Grand Prix है 2021 की तो इस slide का आप screen store ले लिजेगा 10th question कौन सा देश दो दसों को बाद 2025 Championship Trophy की मेजवानी करेगा जो ICC का एक प्रमुक टूर्नामेंट है आंसर क्या हो जाएगा Pakistan 10th question का D आंसर सही है पाकिस्तान ये कल के question जो आप से पूछ गए थे किस राज्जे के मुख्यमित्री ने 14 नॉम्बर 2020 को जोल जीवी के प्रशिद पारम पर एक वेपार मेले का उधखटंग किया उत्राखंड सही है आंसर है 15 से 24 नॉम्बर 2020 के बीच जैसोर से कॉलकत्ता तक भारत और किस देश की सैनाओ की एक सैयुक्त साइकल रैली आयुजित की जा रही है बांग नदे सही आंसर है फुटवेर ब्रांट प्लेटो ने किसे अपना ब्रांट एमिश्टर बनाया रहुल दिरेविड सही आंसर है ICC T20 विश्टकप 2021 किस ने जीता ओस्टेलिया इस कोशन का सही आंसर है ये आज के कोशन है जिनका आंसर आपको कमेंट बोक्स में बताना है 16 नॉम्बर 2020 को युनेस्को की कौन सी भी वर्सकार्ट मनाई गई नॉम्बर 2020 में किस राज्ये में भारत का पहला खाग सुरक्षा संगराले खुला है थर्ड कोशन किस राज्ये के किस राज्ये में भारत की पहली घास संरक्षिका का उधगटन किया गया फोर्थ कोशन किस राज्ये ने केसरे हिंद को राज्य तितली घोशित किया है पांच वो कोशन होना राट के 33 संस्करन का उधगाटेंग कहा हुआ नेक्स्ट कोशन हभीब गंज रेलवे स्टेशन किस राज्य में है तो इन 6 कोशनों का अंसर आपको कमेंट बोक्स में बताना है फ्लालिस डिसकुशन को यहीं पर रोकते हैं थैंक्यू